तो केंद्र सरकार जो है वो आशा से भरी हुई है, वो उम्मीद से भरी हुई है और ये एक जानकारी सामने आई है कि जो फाइनेंशियल ईयर 26 का जो बजट है फरवरी में जो पेश होगा, फरवरी 2025 में, उसके पहले आ, सरकार को ये उम्मीद है कि उनका जो टारगेट है बाईस ट्रिलियन रुपए का है ना, जो ग्रॉस डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन में आएगा है ना, न सिर्फ वो उसको हासिल कर लेंगे बल्कि उससे ज़्यादा भी जो है वो हासिल करने की वो कोशिश करेंगे। ये सरकार की उम्मीद है और उनको ऐसा लगता है कि जो ग्रॉस कलेक्शन है वो अभी तक नीचे नहीं आए हैं जो है, और उनको ऐसा भी लगता है कि जो हायर रिफंड्स हैं, नेट कलेक्शंस जो हैं उसके कल चलते जो है वो थोड़े से धीमे हुए हैं, है ना। और ये भी है कि जो अर्थव्यवस्था का जो पूरा हालात हैं, है ना, और जिस तरह से जो है जो जो ग्रॉस कलेक्शन है वो ग्रो कर रहा है, तो इसलिए जो है सरकार को उम्मीद है कि अर्थव्यवस्था जो है अच्छी तरह चल रही है और ग्रॉस कलेक्शन जो है उनके भी जो है बढ़ने की रफ्तार ठीक है और इसलिए उनको लगता है कि जो है फरवरी में जो आने वाला बजट है उसके पहले जो है वो अपने टारगेट्स को न सिर्फ पूरा कर लेंगे बल्कि उससे आगे बढ़ करके जो है वो कलेक्शन कर पाएँगे। अब जो फाइनेंस मिनिस्ट्री का जो 10 नवंबर तक का जो डेटा है उसके अनुसार जो है जो ग्रॉस डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है वो 21 21 परसेंट से ज़्यादा जो है वो ग्रो किया है और ये जो है तकरीबन 15 ट्रिलियन रुपए के आसपास जो है और ये जो है एफ वाई ट्वेंटी फाइव से 12 परसेंट ज़्यादा ही है, है ना। जो नेट डायरेक्ट टैक्स कलेक्शन है उसमें भी 15 परसेंट के आसपास का जो है जंप देखा गया है, उछाल देखा गया है, है ना। और जो है ये कहा जा रहा है कि जो पर्सनल इनकम टैक्स है, है ना, आ, अच्छा ये ये बहुत इंटरेस्टिंग जानकारी है कि लेटेस्ट डेटा में जो है जो पर्सनल इनकम टैक्स है उसकी जगह पे नॉन कॉर्पोरेट टैक्स जो है इस कैटेगरी में जो है आ, जो है मतलब जो आ, जो व्यक्ति हैं या जो हिंदू अनडिवाइडेड फैमिलीज हैं या जो कंपनियाँ हैं या जो समूह हैं किसी भी तरह के या एसोसिएशन ऑफ पर्सन्स हैं या लोकल अथॉरिटीज हैं या आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन्स हैं, है ना, तो इसके इसको जो है नॉमेनक्लेचर जो है वो भी चेंज किया गया है। बहुत इंटरेस्टिंग बात है। अच्छा, दूसरी बात यह है कि नैरेटिव इज बीइंग बिल्ट कि जो इंडिविजुअल टैक्स पेयर्स हैं उनके चलते ही जो है वो टैक्स कलेक्शन जो है वो बड़ा बड़े पैमाने पर हो रहा है, है ना। और ये दिखाने की कोशिश की जा रही है कि चूंकि इंडिविजुअल्स के चलते जो है ज़्यादा टैक्स कलेक्शन हो रहा है तो इंडिविजुअल्स पर जो है वो टैक्स का भार ज़्यादा है, ये बताने की कोशिश की जा रही है। लेकिन अब जो है वो ये कह रहे हैं, सरकार का ये दावा है अपनी रिपोर्ट में कि जो टैक्स बर्डन है जो लोगों पर है वो काफ़ी कम हो गया है। जो भी 20 लाख से कम की जो सालाना आमदनी है उन लोगों के लिए और इसको जो है 20 लाख भी बहुत बहुत अच्छी रकम है आज आज की डेट के हिसाब से भी, लेकिन सरकार जो है वो 20 लाख तक की आमदनी को भी जो है वो मिडिल क्लास मान रही है है ना? तो सरकार का ऐसा मानना है कि मिडिल क्लास पर जो है वो टैक्स का बोझ काफ़ी कम हुआ है। तो ये भी बताया गया कि जो आ, जो है आ, जो अगर अगर महँगाई से उसको एडजस्ट कर दिया जाए तो जो टैक्स लाइबिलिटी है दस से बीस लाख वालों के लिए उसमें भी तकरीबन चालीस परसेंट की कमी हुई है, ऐसा सरकार का दावा है। अब ये तो देखिए ऐसा है कि तो सरकार जो है वो कुछ आंकड़ों से खेल करती ही है है ना? तो उसको हमें बहुत ज़्यादा गंभीरता से इतनी बारीकियाँ में नहीं जानी चाहिए, है ना? लेकिन जो है ये ये ज़रूर है कि सरकार ये दावा करती है कि एंटी टैक्स इवेजन और ब्लैक मनी लॉज जो हैं और बेहतर क्रियान्वयन जो है, इन सब के चलते जो है जो 50 लाख से ऊपर जो है पिछले 10 साल में उनको जो है, उनसे जो है काफ़ी अच्छी वसूली जो है सरकार ने की है, ऐसा उनको संतोष है है ना? तो अच्छा ये भी है कि एफ वाई चौदह और एफ वाई चौबीस के बीच में जो है, जो इनकम टैक्स रिटर्न फ़ाइल करने वाले लोग हैं, इनमें इनकी संख्या में काफ़ी बढ़ोतरी हुई है, तकरीबन आठ करोड़ के आसपास जो है ये संख्या में बढ़ोतरी हुई है। ये बहुत अच्छी जानकारी है और मैं समझता हूँ कि जो है इसको जो है सबको जानकारी जानकारी होनी चाहिए। अच्छा फिर ये भी है कि जो इनकम टैक्स एक्ट है है ना आ, उसके स्टेटस को लेकर के जो है एक व्यापक समीक्षा का भी जो है सरकार ने बात कही है और उन्होंने कहा है कि अभी तक उन्हें छः हज़ार के आसपास इसके लिए सुझाव मिले हैं और इस पर जो है वो काम कर रहे हैं। तो ये कुछ महत्वपूर्ण जानकारी है। अभी आने वाले बजट के पहले आपको ये जानकारी जो है वो आपके काम की हो सकती है, तो इसके बारे में ज़रूर आप ध्यान रखिए।